Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Himachal Pradesh state eligibility test 2024 में अभी सिर्फ लगभग 30 डेज का समय बाकी रह गया है एंड ऐसे में बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पेपर वन प्रिपरेशन शुरू नहीं की है एंड अब वो कंफ्यूज हो रहे हैं कि क्या हमारा Syllabus पूरा हो पाएगा या नहीं। तो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां पर स्टूडेंट्स कुछ स्मार्ट प्रिपरेशन टिप्स मैं आपको बताने वाली हूं जो आपको 30 डेज में कंप्लीट पेपर वन का Syllabus करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा एंड इसके साथ ही आप पेपर वन में अच्छा भी स्कोर कर पाओगे। बस आपको इस वीडियो में जो भी बातें मैं बताऊंगी उनको ध्यान से सुनना है एंड आज से ही उनको फॉलो करना शुरू कर देना है। सो स्टूडेंट्स, सेवनटीन्थ मार्च को आपका एग्जाम है। बहुत बच्चे बोल रहे हैं कि क्या एग्जाम पोस्टपोन होगा। सो देखिए, फिलहाल तो एग्जामिनेशन पोस्टपोन होने के कोई चांस नहीं है। सो आप इसी अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करते रहिए कि एग्जाम आपका सेवनटीन्थ को ही हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, पेपर वन जो है, हमेशा मैं आप लोगों को कहती हूँ कि पेपर वन हार्ड वर्क नहीं मांगता है, आपको इसमें अच्छा स्कोर करना है तो स्मार्ट वर्क करना होगा। तो स्मार्ट वर्क के लिए सबसे पहले आप लोगों को जरूरत है ये समझने की कि एग्जामिनेशन में क्या पूछा जाता है। बहुत बच्चे ऐसे होंगे कि वो डायरेक्टली पेपर वन का Syllabus उठाएंगे और टॉपिक टॉपिक पढ़ना शुरू कर देंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, ऐसे पेपर वन की तैयारी थर्टी डेज में बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है और ये गलत तरीका भी है। आपको अब इस समय पे क्या करना है, आपको जितने ज्यादा हो सके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है, जितने ज्यादा हो सके मॉक टेस्ट को प्रैक्टिस करना है और ऐसे तरीके से पढ़ना है कि अगर आप एक बार पढ़ लो तो दूसरी बार आपको एग्जामिनेशन से पहले रिविजन की जरूरत ना पड़े। अब एक और यहाँ पर सवाल आता है कि एग्जामिनेशन तो हमारा 2020 के बाद कंडक्ट करवाया ही नहीं गया है, तो हम कहाँ से पीवाईक्यूज करें? क्या एग्जामिनेशन का देखिए स्टूडेंट्स लेवल होता है, क्या एग्जामिनेशन का पैटर्न होता है, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ये सब आपको पीवाईक्यूज बताते हैं। सो, इन सब चीजों का ध्यान रखते हुए हम पेपर वन का एक कंप्लीट कोर्स लेकर आए हैं, जहां पर थर्टी डेज के अंदर आपका स्मार्ट तरीके से Syllabus भी पूरा हो जाएगा एंड जरूर उसी में से एज इट इज क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सो पेपर वन प्रिपरेशन में हम डेली लाइव लेक्चर्स भी आपके लिए लेकर आते हैं जो कि हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में रहते हैं। अब देखिए, बहुत स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि लाइव लेक्चर्स ज्वाइन नहीं कर पाते, तो उनके लिए रिकॉर्डेड सेशंस भी हैं, मॉक टेस्ट भी है जिसमें एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपके पेपर वन में हेल्प करेगी वो है 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक। जितने भी स्टेट्स हैं, सभी स्टेट्स के सेट एग्जाम्स होते हैं, उन सभी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यहाँ पर आपको यूनिट वाइज हम प्रोवाइड करवाते हैं, वो भी आंसर्स और एक्सप्लेनेशन के साथ। ये 2000 क्वेश्चंस अगर पढ़ लेते हो ना 30 डेज में, इसके बाहर से एक भी सवाल नहीं आएगा, ये चीज की भी मैं आपको श्योरिटी देती हूँ। अब आपको कहाँ से ये सब चीजें मिलेंगी, इसके लिए Global Online ऐप डाउनलोड करना होगा। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम। अब देखो स्टूडेंट्स, कोर्स में कंटेंट पर जाओगे तो यहाँ पर है डिटेल्ड मेरा कोर्स। इस कोर्स में आपको कुछ रिकॉर्डेड वीडियोस मिल जाएंगी, कुछ टेस्ट यहाँ पर है, कुछ मॉक टेस्ट आपको यहाँ पर दोनों लैंग्वेजेस में मिल जाएंगे। आप डेली एक टेस्ट, एक मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है। 180 वीडियोस हैं जिसमें आपका पूरा Syllabus कवर किया गया है। इसके बाहर से कुछ भी पेपर में आएगा नहीं, ये भी मैं श्योरिटी दे रही हूँ। और बाकी के जो टॉपिक्स हैं वो डेली लाइव Lectures में हम 9 पीएम, 9 पीएम आपको करवाने की गारंटी देते हैं। रोज 9 पीएम हमारा लाइव सेशंस रहते हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, देखो अगर सिर्फ सोच रहे हो कि एक लाइव सेशन आपका रहेगा उससे Syllabus हो जाएगा, तो वो भी चीज पॉसिबल नहीं है, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, ये तो आप समझते हो, है ना। आप लोगों को क्या करना है, देखिए आप लोगों के लिए एक लाइव लेक्चर है जो कि 60 मिनट्स का रहता है। एक टॉपिक एक यूनिट आपकी रोज यहाँ से कवर हो जाएगी। इसके अलावा जितने भी रिकॉर्डेड वीडियोस यहाँ पर Global Online ऐप में मैंने आपको बताए हैं, उन वीडियोस को आप अच्छे से फॉलो कीजिए। रोज अगर आप 2 से 3 घंटे भी पढ़ लेते हो पेपर 1 का, ठीक है, थियरी एंड एमसीक्यू, उसके बाद रोज एक मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करते हो तो आपकी बेस्ट प्रैक्टिस हो जाएगी। इसके बाहर से कुछ भी पेपर में नहीं आएगा, ये मैं आपको बार-बार बोल रही हूँ। पहले भी बहुत से SET Exam के सच में ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने 30 डेज में पेपर 1 का Syllabus सिर्फ इसी तरीके से पूरा किया था, ठीक है, कि एक टॉपिक अगर आप एमसीक्यूज पढ़ रहे हो तो दूसरे टॉपिक की आप थियोरी से कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए, साथ में मॉक टेस्ट को भी ज्वाइन कर, मॉक टेस्ट को भी अटेम्प्ट करते रहिए। रोज यहाँ पे 30 मॉक टेस्ट आपके लिए लेकर आए हैं जो कि 30 डेज के लिए हैं। रोज का एक मॉक टेस्ट करोगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट है 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक, इसको तो बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। यहाँ में से एक्सप्लेनेशन भी आपको मिल रही है। अब देखो कोई क्वेश्चन है आपने वो अभी तक मान लीजिए थियरी सेशन में नहीं पढ़ा है, एमसीक्यूज में नहीं पढ़ा है, ठीक है, आपको इसमें वो क्वेश्चन मिलेगा, उसके साथ आंसर भी मिलेगा, उसके साथ एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगी, जिससे कि आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे। एंड यहाँ पर स्टूडेंट्स 2000 क्वेश्चन क्या, लगभग आप अगर 200-300 क्वेश्चंस तक भी पहुंच जाओगे ना, तभी आपको एक क्लियर आइडिया हो जाएगा कि वही क्वेश्चंस हैं, वही टॉपिक्स हैं जो कि बार-बार पूछे जा रहे हैं। हर पेपर में बार-बार वही क्वेश्चन वही टॉपिक आते हैं, बस थोड़ा सा घुमा दिया जाता है कॉन्सेप्ट को। तो यहाँ से आपको एक क्लियर आइडिया हो जाएगा। और मैं श्योरिटी देती हूँ कि अभी 10 दिन भी अगर इसको पढ़ते हो ना, 10 दिन में ही आपको डिफरेंस पता चल जाएगा कि आपके पेपर 1 की तैयारी कैसी चल रही है। तो अभी भी समय है, 30 डेज से ज्यादा लेट हो जाओगे ना तो आप लोगों के लिए थोड़ी सी चीजें टफ हो सकती हैं कवर करने में Syllabus. तो अब भी समय है, बर्बाद मत कीजिए, बस गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके आप इसकी पूरी जानकारी हमसे ले सकते हो।
एंड विश्वास रखिए, यकीन कीजिए, ये लेक्चर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में यही आपको हेल्प करेंगे। Okay, so thank you so much everyone. अभी भी कोई कंफ्यूजन है, कोई सवाल है तो आप हमसे डायरेक्टली पूछ सकते हो, नहीं तो गिवन नंबर्स पर भी डायरेक्टली व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हो। So thank you so much and I wish you all the very best.